Haryana दौरे पर आए केंद्रीय सहकारिता व गृह मंत्री Amit Shah ने आज Karnal में प्रदेश के पहले सहकारिता एक्सपोर्ट हाउस का उद्घाटन किया। इस मौके पर Amit Shah के साथ सीएम मनोहर लाल खट्टर और सहकारिता मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल सहित कई अन्य नेता व अधिकारी मौजूद रहे। Haryana सहकारिता एक्सपोर्ट हाउस में आयोजित इस कार्यक्रम में Amit Shah ने न केवल एक्सपोर्ट हाउस जनता को समर्पित किया, बल्कि इस दौरान कई अन्य परियोजनाओं का भी शुभारंभ किया। शाह ने इस दौरान सांझी डेयरी का उद्घाटन, इथेनॉल संयंत्र चीनी मिल पानीपत का शिलान्यास, दुग्ध संयंत्र रेवाड़ी का शिलान्यास, इंटरनेट रेडियो व सहकारिता वाणी ऐप का शुभारंभ किया और साथ ही साथ उन्होंने सहकारिता समितियों की वित्तीय स्थिति मजबूत करने के लिए 10,000 करोड़ रुपए भी दिए। इस मौके पर Amit Shah ने कहा कि देश के हर गांव में सहकारिता समिति खोलने की योजना बनाई गई है, जिसे 2025 तक पूरा कर लिया जाएगा।
और आज Haryana ने कोऑपरेटिव के लिए भी ढेर सारे इनिशिएटिव लिए हैं। मुझे विश्वास है कि सहकारिता का ये इनिशिएटिव आने वाले दिनों में गरीब से गरीब व्यक्ति के लिए संजीवनी साबित होने वाला है। मित्रों, हमने डीसीबी को, डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक को एनपीए मुक्त बनाने के लिए एक अभियान किया। इसके लिए एक योजना भी भारत सरकार लेकर आई है। मुझे विश्वास है Haryana भी इस दिशा में काफी कुछ करेगा। अभी अभी बजट में मोदी जी ने एक बहुत बड़ी योजना देश के कोऑपरेटिव सेक्टर के लिए एक लक्ष्य रखा है कि 2025 के पहले देश की हर पंचायत के अंदर, हर पंचायत के अंदर पैक्स की स्थापना की जाएगी और 2 लाख नए प्राइमरी एग्री। हमारे गुजरात के अंदर जिनके पास खुद की भूमि नहीं है, जिनके पास घर बहुत, पशुपालन के साथ जोड़ने के लिए हमारे यहाँ एक पशुओं की 4 भैंस, 3 भैंस, 2 भैंस लेनी है तो वो लेकर वो साझी पशु शालिका में रखेगा और अपना दूध कोऑपरेटिव फेडरेशन में भरकर वो आगे इसका फायदा ले पाएगा, अपनी जीवन को ज्ञापन करने का इसमें से कमाई कर सकेगा। इसके साथ साथ पशु चारा, साइलेज, पशु की चिकित्साएं, संपूर्ण वैक्सीनेशन और अनेक प्रकार के फीडिंग के उपक्रम भी इसके साथ जुड़े हैं। इससे गरीब व्यक्ति पशुपालन के सहकार कार्यक्रम के साथ जुड़ेगा तो सही, परंतु साथ के साथ समग्र गांव के अंदर स्वच्छता का भी वातावरण होगा और गोबर गैस बनाकर गोबर को एक नेचुरल ऊर्जा उत्पादन कर कर फिर बाद में एक ऑर्गेनिक खाद के रूप में भी इसका मार्केटिंग हो पाएगा। तो एक मल्टी डायमेंशनल एक्सपेरिमेंट आज Haryana ने सांझी डेयरी के माध्यम से करा है। मैं इनको बहुत बहुत साधुवाद देना चाहता हूं।
बता दें कि Amit Shah ने इस मौके पर पराली की समस्या का भी जिक्र किया और कहा कि हम पराली की समस्या का समाधान कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि पराली से मिलों में इथेनॉल का उत्पादन किया जा रहा है। पहले 1% इथेनॉल का पेट्रोल में प्रयोग होता था, लेकिन अब मोदी सरकार ने इसका 20% हो गया है। ऐसे में आने वाले दिनों में पराली की समस्या भी दूर की जाएगी। Karnal से bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।